हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप yono ऐप के थ्रू आप अपने बैंक का statement यानी कि आप अपनी transaction history को कैसे देख सकते हैं। साथ ही आप इसे पीडीएफ के फॉर्म में आप अपने मोबाइल फोन पर Download भी कर सकते हैं, ईमेल पर भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा लास्ट तक देखते रहिए। आज के इस वीडियो में आपको सारा कुछ स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो चलिए आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों, bank statement से हम अपना सभी ट्रांजैक्शन देख सकते हैं, जैसा कि हमने कितने पैसे निकाले हैं या जमा किए हैं। इसमें हम यह भी देख सकते हैं कि बैंक हमसे कितना चार्ज लिया है या कितना ब्याज के तौर पर हमें पैसा मिला है। ये सारी जानकारी हम एक bank statement से ले सकते हैं।
इसके लिए आपको YONO SBI application open करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको लगभग पाँच से दस सेकंड तक वेट करना है। वेट करने के बाद ये एप्लीकेशन स्टार्ट होगा। यहाँ पर आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। आप लॉगिन करने के लिए एम पिन या फिर यूज़र आईडी पासवर्ड यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एम पिन के थ्रू लॉगिन करूँगा। अभी मैं एम पिन इंटर कर लिया। अब हमारा लॉगिन हो गया है। अब यहाँ पर आपको अकाउंट्स पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको एक बार और यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। आपको यहाँ पर transaction history शो हो रहा है। अब यहाँ पर आप अपने बैंक अकाउंट का transaction history देख सकते हैं। आप यहाँ से सारे transaction history देख सकते हैं। यदि आप इसे Download करना चाहते हैं तो आप अपने बैंक में रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर इसे प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है। राइट साइड में जो बॉक्स दिख रहा है इस पर, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर कुछ देर बाद एक ईमेल आएगा। उस पर आप क्लिक करेंगे तो आप वहां से अपना statement प्राप्त कर सकते हैं। और दूसरा ऑप्शन ये है, यहाँ से आप अपने फाइल मैनेजर पर Download कर सकते हैं अपने डिवाइस, अपने स्टोरेज में। यहाँ पर देखिए ईमेल आ गया है, इस पर क्लिक करेंगे और इसके बाद आप इसे जब ओपन करेंगे मेल में तो यहाँ पर कुछ इस तरह का दिखेगा। आप इसे चाहें तो गूगल ड्राइव पर देख सकते हैं। चलिए हम देखते हैं फाइल में कहाँ पर Download हुआ है। तो इसके लिए आपको फाइल मैनेजर में जाना है। फाइल मैनेजर में जाने के बाद आपको यहाँ पर स्टोरेज में जाना है एंड इसके बाद आपको सबसे नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको सबसे नीचे मिलेगा अकाउंट statement. यहाँ पर आप क्लिक करेंगे एंड पीडीएफ पर आप क्लिक करेंगे। आप यहाँ से पीडीएफ के फॉर्म में देख सकते हैं अपना statement. जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे SBI का जो statement है, transaction history है, वो सारा हिस्ट्री हमारे मोबाइल फ़ोन पर आ गया है पीडीएफ के फॉर्म में।
दोस्तों, मुझे पूरा उम्मीद है कि आपको यह वीडियो जरूर पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके लेटेस्ट वीडियो से अपडेट रहने के लिए नोटिफिकेशन आइकन को दबाइए। वीडियो पूरा अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से मिलते हैं किसी नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए Jai Hind, Jai Bharat.